डियर स्टूडेंट्स जूले बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे एक नया चैप्टर, ठीक है, यानी चैप्टर नंबर तेरह। तो चैप्टर नंबर तेरह पे ही कठपुतलियाँ, तो इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो आप लोग देखिए पेज नंबर फिफ्टी सेवन पे। तो सबसे पहले आज दिनांक है अठारह नौ दो हज़ार इक्कीस। तो आप लोग आप लोग अपनी बुक पे देखिए। नंदन वन में रहने वाले सभी जीव भले थे, यानी नंदन वन में, यानी वन का मतलब क्या है? जंगल, ठीक है। नंदन जंगल में रहने वाले सभी जीव, यानी जीव का मतलब क्या है? जानवर भले थे। वे आपस में मिलजुल कर रहते थे, यानी नंदन वन में वन में जितने भी जानवर रहते थे वो सब आपस में मिलजुल कर रहते थे, ठीक है। इसी वन में एक बलू रहता था, तो इसी वन में यानी नंदन वन में एक भालू भी रहता था, ठीक है। नाम था उसका चमक, तो उस भालू का नाम था चमक। जंगल के जानवर उसे देखकर बहुत खुश होते थे, यानी नंदन वन में जो जंगल है, जंगल में रहने वाले सभी जानवर यानी भालू को देखकर बहुत खुश होते थे, ठीक है। एक बार वे कहीं से घुंघरू पा आया, तो एक यानी एक बार यानी एक दिन भालू को कहीं से घुंघरू पा आया, यानी कहीं से उसको एक घुंघरू मिला, तो पैरों में घुंघरू बांधकर वो नाचने लगा। तो भालू ने अपने पैरों में घुंघरू बांधकर वो नाचने लगा, ठीक है। जंगल के जानवर उसे देखकर हँसते हँसते लोट पोट हो गई। तो आ, सभी जानवर भालू को देखकर हँसते हँसते वो सब लोट पोट हो गए, ठीक है। चमक भालू हाल ही में जयपुर गया था, तो चमक भालू कहाँ गया था? जयपुर गया था, ठीक है। वहाँ सुंदर सुंदर कठपुतलियाँ बिकती थी, यानी जयपुर में बहुत सारे सुंदर सुंदर कठपुतलियाँ जो खिलौने हैं, खिलौने का जो कठपुतलियाँ हैं वो सब वहाँ पर मिलती थी, ठीक है। वे कठपुतलियाँ खरीद लाया, तो बलू ने आ, क्या खरीद कर लाया? कठपुतलियाँ, ठीक है, यानी कठपुतलियाँ खरीद लाया। उनमें से दो कठपुतलियाँ स्त्री और पुरुष की थी, यानी उनमें से दो कठपुतलियाँ कठपुतलियाँ क्या थी? स्त्री की थी और पुरुष के थे, ठीक है। स्त्री कठपुतली रंग बिरंग बिरंगा घघरा पहने हुए खूब सजी धजी थी। तो जो कठपुतली कठपुतली स्त्री की थी वो क्या पहनी थी? गगरा पहनी थी और खूब सजी धजी थी, ठीक है वो। और पुरुष कठपुतली रंग बिरंग बिरंग धो धोती कुर्ता पहने और सिर पर पगड़ी बंधे थी। तो जो स्त्री कठपुतली थी वो रंग बिरंगे घघरा पहने हुए यानी खूब सजी धजी थी और जो पुरुष कठपुतली थी वो रंग बिरंगी धोती कुर्ता पहने और सिर पर पगड़ी बंधे हुए थे, ठीक है। दोनों ही बड़ी अच्छी लग रही थी, यानी जो स्त्री कठपुतली कठपुतली और पुरुष की जो कठपुतली थी वो दोनों बहुत अच्छे लग रही थी, ठीक है। लल्लू लकड़बग्घे की नज़र कठपुतलियों पर पड़ी। तो लालू लकड़बग्घे की नज़र किस पर पड़ी? यानी कठपुतलियों पर पड़ी, ठीक है। उसने पूछा, पूछ लिया ये क्या है? तो लल्लू लकड़बग्घे ने पूछ लिया कि आ, किसको, यानी बल्लू को पूछ लिया कि ये क्या है, ठीक है। तो बच्चों आज हम यही तक पढ़ेंगे। यहाँ तो आप लोगों को अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से रीडिंग करना है। तो आप लोगों को समझ में नहीं आया तो आप लोग मुझे पूछ सकती हो, ठीक है, कॉल करके या मैसेज करके। तो कल हम फिर मिलेंगे। Bye bye, take care, thank you.